Hello friends, welcome back to my channel. Friends, insurance related हर लोगों को काफी जादा problem होती है, सभी को सिकाइत होती है, confusion भी होती है, कि कौन सा insurance उनके गाड़े के लिए बहतर होगी है, और कौन सा insurance में उनसको बहतर services प्रोवाइट की जाएगी. Friends, आज मेरी गाड़ी, जो है, मारती सुजू की desire, जिसका आज तीन साल कम्प्रीट होने वाला है, तो friends, जो company प्रोवाइट करती है, जो insurance तीन साल तक ही insurance को प्रोवाइट करती है, जब आप नई गाड़ी लेने जाते हैं, उस पे भी एक साल आपको first party insurance में लेगी, और बागी का जो दो साल देगा, वो third party insurance देगा, तो friends, अभी इसका third party insurance भी expire होने वाला है, अब इसका क्या charges होगा, क्या-क्या policy मुझे मिलीगी, और क्या-क्या add-ons मैं इसमें करवा सकता हूँ, सब कुछ बताऊँगा, इस वीडियो को end तर ज़रूर देखे, और अगर मैं चैनल पर नए हैं, तो इससे सब्स्राइब करना बेलकुल भी ना भूले, तो friends, जैसा कि मैंने आपको पहले भी वताया था, कि जो company होती है, वो maximum three years तक की insurance आपको provide करके देती है, जिसमें से first year वाले रहती है, वो आपको first party insurance करके देती है, और जो बागी का दो साल रहता है, वो third party insurance गबर रहती है, तो friends, जैसे ही हम लोग एक साल गारी को चला लेते हैं, तो जब दूसरे साल होता है, तो क्या होता है कि जो first party insurance वो तो खतम होने वाला था है, क्योंकि second year और third year तो third party रहेगा, तो उस case में हम लोगों को बहुत minimum charges देनी पड़ती है, आगें third party से first party करवाने के लिए, तो हर एक साल मुझे first party करवाना पड़ता था, तो अब जो हो रहा है, ये तिसरा साल भी खतम होगे है, means third party वाला insurance भी जो कभर था, अब तक का वो भी खतम होने वाला, तो अब देखा जाए तो गारी का है, फिर से insurance करवाना पड़ेगा, तो क्या-क्या features मैं इसमें ले सकता हूँ, यही चीज सब कुछ मैं आपको बताऊँगा, तो friends, जैसे कि मैं आपको पहले बताता हूँ, मेरा जो existing, free existing था, वो ICIC Lombard का insurance था, ठीक है, और इसमें मैंने बहुत सारे चीज एड़ाँ करवाया था, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर मैंने zero depth वाली policy को add-on किया था, ठीक है, add-on features में zero depth वाली policy था, अब यह zero depth वाली policy होती किया है, मैं आपको बताता हूँ, जैसे आप first party insurance लेंगे, उसी के अंदर zero depreciation वाली policy भी आती है, जो आप add-ons कर सकते हैं, कुछ अलग से charges दे करके, तो जैसे ही मैंने इसमें charges दे के अलग से add-on किया, तो इसमें मुझे क्या होता है, कि कलो कि in future, अगर मेरा किसी गारी के साथ accident भी हो जाती है, तो जब मैं claim करने जाओंगा insurance से, तो मुझे कोई भी comprehensive, कोई भी amount मुझे pay नहीं करनी पड़ेगी, पूरा का पूरा गारी insurance बना गए देगी, बस minimum जो filing charge होती है, minimum मुझे 1000 बस उतना ही मुझे pay करना होगा, बाकि total amount company pay करीगे, तो यही हो गया zero depreciation वाली policy, जो मैंने add-on कराता है, इसके साथ ही मुझे इसमें engine protection भी मिला था, engine protection पलस भी मिला था, जो यह सारा चीज मुझे, अलगबख 12,870 रुपया का मेरा insurance था यह गाड़ी का, ठीक है, जिसमें से third party insurance अल्रीडी हो चुकी थी, सिफ third से first party करवाया था, तो मुझे इतना payment करना पड़ा, तो friends, अब मैं same policy को renewal कराऊँगा, फिर से मैं insurance लूँगा, अब देखते हैं क्या charges बनेगी है, तो friends, इस वीडियो को थोड़ा भी skip न करें, मैं इसमें E to Z आपको clear करूँगा, इसके बाद आपको insurance related कोई भी वीडियो देखने की ज़रूद नहीं पड़ीगा, तो friends, जलते सीधे so room के अंदर, जहां से मैंने गाड़ी बच्चेस के अदर, सिर्फ मैं वहीं से करवाता हूँ, हमेसा insurance कुछी है, क्योंकि वहां से मुझे अच्छा का सा पैचान हो चुका है, लिंक अप हो चुका, तो मुझे कोई problem नहीं होती है, तो friends, चलिए सीधे so room के और चलते हैं, फिर मैं आपको वहां पे light दिखाऊँगा, वहां पे सारा process में आपको समझाऊँगा, तो चलिए देर ना का तो हमें गाड़ी को सीधे हैं, लेके चलता हूँ, friends, finally मैंने insurance करवा लिया हूँ, जो कि same policy था, जो मेरा existing जो पहने चल रहा था, same same सारा कुछ वही है, और उसमें मुझे, अब जो मुझे fee देना पड़ा है, वो total 18,773, 18,773 रुपया देना पड़ा, जिसमें मुझे क्या-क्या मिलता है, zero depth वाली policy, जो जैसे मैंने पहले भी बताया था आपको, उसके साथ साथ engine protection plus भी है, और return to invoice, जिसको RTI भी कहते हैं, अब ये return to invoice क्या है, मैं आपको एक मिनट में बताना चाहता हूँ, गट करके 4,48,000 लंग सम्में, तो ये हर साल 10% decrease होती है, लेकिन अगर आप RTI लेते हैं, RTI जो add-on करवाते हैं, means return to invoice वाला, तो जो आपका एक सुरूम था, जो गारी अब लिये थी जितने में, अगर गारी आपका टोटल लॉस में जागा, सबस्थ आज भी ये गारी टोटल लॉस में जाती है, किसी ना किसी unfortunately कहीं बूरा accident होता है, गारी टोटली डैमेज में जाती है, जिसका कोई recover नहीं होगा, देन आपको company, insurance company, आपको proper, पूरा का पूरा एक store room price आज भी आपको offer करेंगे ती, ये सबसे बढ़िया features है, सबसे बढ़िया add-ons है insurance में, जो कि मुझे ICI Lombard में मिलता है, इसलिए मैं इसको हमेशा follow करता हूँ, इसलिए मैं आपको भी recommend करता हूँ, और सारा कुछ repair भी बहुत जल्दी होगा, और बहुत fast network है ICI C Lombard का, तो friends, उमीद करता हूँ कि आपको सारा dot clear हो गया हो, फिर भी कोई confusion ना मुझे simple comment करें, मैं वहाँ पर ज़रूर रप्लाई करूँगा, और अगर मैं चैनल पर नए हैं, इसे सचा करना, बेलकोल भी ना भूले, दो friends, आज के लिए तना मिलते हैं, कि स्नेक फेडियो में तक तक लिजाएंगे,